हेलो स्टूडेंट्स, आप देख रहे हो मेरा YouTube channel MathVerseMBA-MCA, जहाँ पे मैं वीडियोस अपलोड करती हूँ for the students of BSc IT, BSc computer science, BSc mathematics, MBA और एमसीए स्टूडेंट्स के लिए of the subjects discrete mathematics, probability and combinatorics and optimization technique.
देखिए, हमने नया टॉपिक शुरू किया है Discrete Mathematics और उसमें सब टॉपिक देख रहे हैं हम mathematical logic का। प्रीवियस लेक्चर्स में हमने देखा कि किस तरीके से प्रोपोजिशन होता है, प्रोपोजिशन क्या होता है उसका डेफिनेशन देखा। उसके बाद में हमने logicalconnectives देखे, उसके examples, notations, उसके truthtable कैसे बनाना है, वो सारी चीज़ें हमने प्रीवियस लेक्चर्स में देखा है। ठीक है, देखिए आज का अपना टॉपिक है Tautology. आज का टॉपिक शुरू करने से पहले आप सबसे मेरी रिक्वेस्ट है, प्लीज़ मेरे channel को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, सो that मुझे भी थोड़ा मोटिवेशन मिल जाए और आपके लिए मैं और अच्छे से नए वाले टॉपिक लेके आऊँ। ठीक है, तो चलिए टॉपिक शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे उसका डेफिनेशन, उसके बाद में उसका truthtable कैसे बनाना है वो देखेंगे और उसके बाद में उसके कुछ examples मैं यहाँ पे आपको बताने वाली हूँ। A statement which is always true for all the possible values of its propositional variables is called tautology. It is denoted by T. देखिए प्रोपोजिशन किसको बोलते हैं? इस टाइप का डिक्लेरेटिव सेंटेंस जहाँ पे जिसका आउटपुट आइदर ट्रू में आएगा या फिर फॉल्स में आएगा, उस तरीके के सेंटेंस को हम क्या बोलते हैं? प्रोपोजिशन बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ पे डेफिनेशन में क्या है? A statement which is always true for all the possible values of its propositional variables is called tautology. It is denoted by T. ठीक है, अभी यहाँ पे देखिए एक एग्जांपल देखते हैं। P conjunction Q implies P, test for tautology. अभी देखिए ये वाला कौन सा logicalconnectives है? conjunction, जिसको हम क्या बोलते हैं? एंड बोलते हैं। ठीक है, तो सबसे पहले हम यहाँ पे क्या कर लेते हैं, पॉसिबिलिटी, दो स्टेटमेंट है P और Q, तो पॉसिबिलिटी क्या हो सकती है? देखिए P और Q क्या है, दो स्टेटमेंट है, तो दोनों स्टेटमेंट क्या हो सकते हैं, आइदर ट्रू हो सकते हैं या फिर एक ट्रू होगा एक फॉल्स होगा, या फिर एक फॉल्स होगा एक ट्रू होगा, या फिर हो सकता है कि दोनों स्टेटमेंट क्या हो, फॉल्स हो। ठीक है, तो इससे ज़्यादा और पॉसिबिलिटी है ही नहीं जब दो स्टेटमेंट रहेंगे। अभी देखिए नेक्स्ट ऑपरेशन यहाँ पे कौन सा logicalconnectives है, एंड का। ये क्या है, एंड conjunction. ठीक है, तो conjunction ऑपरेशन में क्या होता है, conjunction logicalconnective जब हम यूज़ करते हैं तो दोनों स्टेटमेंट वहाँ पे क्या होने चाहिए, ट्रू होने चाहिए, तभी आपका आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आएगा। बाकी के केसेस में उसका आउटपुट क्या आएगा, यहाँ पे फॉल्स आएगा। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो दोनों स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, तो आउटपुट क्या आएगा आपका, ट्रू। यहाँ पे देखिए एक स्टेटमेंट फॉल्स है तो आउटपुट फॉल्स आएगा, यहाँ पे भी फॉल्स आएगा और यहाँ पे भी क्या आएगा, फॉल्स आएगा। अभी देखिए नेक्स्ट क्या है column, P conjunction Q implies P। अभी ये कौन सा ऑपरेशन है, ifthen का logicalconnectives यहाँ पे यूज किया है।
अभी देखिए ये वाला कॉलम और पी, यहाँ पे देखिए जब हम ये LogicalConnectives यूज़ करते हैं इफ देन का, तो वहाँ पे देखिए क्या होता है, जब फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू होता है और सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स होता है तब आपका आउटपुट क्या आता है, फॉल्स रहता है। और बाकी के केसेस में क्या होगा, आपका आउटपुट क्या रहेगा, ट्रू रहेगा। अभी यहाँ पे देखिए पहले हम ये वाला कॉलम यूज़ करना पड़ेगा, ये कॉलम और ये पी के कॉलम में हमें इफ देन का LogicalConnectives यूज़ करना है। तो यहाँ पे देखिए दोनों स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है। यहाँ पे देखिए false true, false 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 false, right. तो टी एफ ऐसा कॉलम है क्या यहाँ पे, नहीं है, यानी कि दोनों यहाँ पे स्टेटमेंट सब क्या आ जाएंगे, ट्रू आएंगे। क्या बोला मैंने, जब इफ देन का LogicalConnectives यूज़ करना है तो उस टाइम पे ये दोनों दो रहेंगे, तो दोनों के बीच में टी एफ अगर ऐसा वाला स्टेटमेंट है टी एफ, तो उसका आउटपुट क्या आएगा, एफ आएगा। बाकी के केसेस में उसका आउटपुट रहेगा ट्रू। तो यहाँ पे वैसा कुछ है ही नहीं टी एफ का, तो यहाँ पे सब आउटपुट क्या आ जाएंगे, ट्रू आ जाएंगे। इसलिए हम यहाँ पे देखिए क्या बोल सकते हैं, last column contains all T's, therefore P conjunction Q implies P is tautology. चलिए और एक एग्जांपल मैं आपको यहाँ पे एक्सप्लेन करती हूँ। टेस्ट फॉर Tautology, अभी देखिए यहाँ पे ब्रैकेट है, P conjunction Q implies R, bracket complete. यहाँ पे देखिए कंजंक्शन, यहाँ पे implies P implies Q implies R, यहाँ पे ब्रैकेट दिया हुआ है। तो यहाँ पे हमें क्या दिखाना है अभी, ये पूरा जब हम कैलकुलेशन कर जाएंगे तो लास्ट कॉलम में अपना क्या आना चाहिए, सब वैल्यूज क्या आने चाहिए, ट्रू आने चाहिए, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे हमें क्या क्या निकालने की जरूरत पड़ेगी, कितने स्टेटमेंट है, तीन है, पी क्यू और आर, ठीक है। उसके बाद में हमें पी conjunction क्यू चाहिए, उसके बाद में P conjunction Q implies R के लिए कॉलम बनाना पड़ेगा, उसके बाद में क्यू इम्प्लाइज आर के लिए कॉलम बनाना पड़ेगा, उसके बाद में P implies Q implies R के लिए कॉलम बनाना पड़ेगा और लास्ट कॉलम ये रहेगा पूरा। तो चलिए अभी हम इसका Truth Table बना लेते हैं। फोर टाइम ट्रू लिखो, फोर टाइम फॉल्स लिखो, टू टाइम ट्रू लिखो, टू टाइम्स फॉल्स लिखो, ट्रू ट्रू फॉल्स फॉल्स, एक बार टी एक बार false, true false true false true false. अभी देखिए नेक्स्ट LogicalConnectives क्या है, conjunction, यानी कि दोनों स्टेटमेंट क्या होने चाहिए, ट्रू होने चाहिए, तभी आपका आउटपुट आएगा यहाँ पे ट्रू। बाकी के केसेस में आउटपुट आएगा आपका फॉल्स। पी और क्यू के बीच में है, यहाँ पे देखिए दोनों ट्रू है, आउटपुट आएगा आपका true true false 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 false. उसके बाद में देखिए P conjunction Q implies R. अभी देखिए ये वाला कॉलम और ये वाला कॉलम दोनों के बीच में कौन सा ऑपरेशन है, कौन सा LogicalConnectives है, इफ देन का LogicalConnectives है। तो उसमें कंडीशन क्या होता है, first statement true, second statement false, output आएगा आपका फॉल्स। बाकी के केसेस में आपके आउटपुट आएंगे ट्रू। अभी देखिए पहले कौन सा लेना पड़ेगा, ये वाला कॉलम लेना पड़ेगा, right. P conjunction Q implies R. तो देखिए टी एफ का यहाँ पे रो है क्या, टी एफ है क्या, टी एफ, तो यहाँ पे आ जाएगा ये एफ। टी एफ है क्या और कहीं नहीं है, तो बाकी के आउटपुट क्या आ जाएंगे यहाँ पे, ट्रू आएंगे, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखिए Q implies R, T F अगर है तो आउटपुट आएगा एफ, टी एफ है यहाँ पे देखिए टी एफ है, आउटपुट आएगा एफ। और कहीं है क्या टी एफ, यहाँ पे है देखिए टी और एफ, और कहीं है नहीं है, बाकी के आउटपुट आ जाएंगे आपके ट्रू, ठीक है। अभी नेक्स्ट देखिए P implies Q implies R, P और ये वाला, ठीक है, ये कॉलम और ये कॉलम दोनों के बीच में इफ देन का LogicalConnectives है। तो देखिए टी एफ का है क्या, ये है टी एफ आएगा एफ, टी एफ है क्या, नहीं है, तो यहाँ पे बाकी के क्या आ जाएंगे, टी आएंगे, ठीक है। P conjunction Q implies R, यानी कि ये वाला column P conjunction Q implies R और P implies Q implies R, ये दोनों के बीच में कौन सा, कौन सा LogicalConnectives है, इफ देन का कनेक्टिव्स है, राइट। तो टी एफ अगर है तो आउटपुट क्या आएगा आपका, फॉल्स आएगा। तो यहाँ पे देखिए टी, टी एफ है क्या, टी एफ है, टी एफ है तो आउटपुट आएगा आपका एफ, बट यहाँ पे एक भी टी और एफ नहीं है, राइट। फर्स्ट स्टेटमेंट ट्रू होना चाहिए, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स होना चाहिए। टी एफ यानी कि first statement true, second statement false, वैसा है क्या यहाँ पे, नहीं है, यानी कि यहाँ पे सब क्या आ जाएंगे, ट्रू आ जाएंगे। तो आप इस तरीके से आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो लास्ट कॉलम है अपना वो क्या है, पूरे टीज आ रहे हैं, राइट। तो इसलिए हम क्या बोल सकते हैं, ये क्या है अपना Tautology का एग्जाम्पल है। आ गया समझ में। चलिए और एक एग्जाम्पल ले लेते हैं हम यहाँ पे Tautology का। Verify the following implication is a tautology by using truth table. P disjunction Q conjunction, यहाँ पे देखिए conjunction सेकंड ब्रैकेट में देखिए P implies Q conjunction Q implies R और यहाँ पे ब्रैकेट कंप्लीट इम्प्लाइज R, ठीक है। अभी देखिए क्या क्या कैलकुलेशन करना पड़ेगा।
पी क्यू आर तीन स्टेटमेंट है, उसके बाद में P disjunction Q, P implies Q, Q implies R, उसके बाद में फिर ये दोनों के बीच में हमें conjunction का LogicalConnectives यूज़ करना है, उसके बाद में इसके साथ में LogicalConnectives यूज़ करेंगे conjunction का, ठीक है। तो ये सारे कैलकुलेशन हमें यहाँ पे अभी करने हैं। तो देखिए टोटल कितने स्टेटमेंट है यहाँ पे, पी क्यू आर तीन स्टेटमेंट है। तो यहाँ पे मैं लिख के लेती हूँ true true false false, true true false false, true false, true false, true false, true false, ठीक है। अभी देखिए next, P disjunction Q, disjunction operation जब रहता है तो दोनों स्टेटमेंट अगर ट्रू होने चाहिए या फिर दोनों में से एक भी स्टेटमेंट अगर ट्रू है तो आपका आउटपुट आएगा ट्रू। अगर दोनों स्टेटमेंट फॉल्स आते हैं तभी आपका आउटपुट क्या आएगा, फॉल्स आएगा, ठीक है, पी और क्यू के बीच में। तो यहाँ पे देखिए दोनों स्टेटमेंट क्या है, ट्रू ट्रू ट्रू, दोनों स्टेटमेंट में से एक भी अगर ट्रू आता है तो आपका आउटपुट ट्रू रहेगा, true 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 false false. अभी देखिए पी इम्प्लाइज क्यू यानी कि if P then Q, P और क्यू, तो टी पहला स्टेटमेंट ट्रू होना चाहिए, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स होना चाहिए, तभी आपका आउटपुट फॉल्स आएगा। बाकी के केसेस में आपके आउटपुट क्या आएंगे, ट्रू आएंगे। तो यहाँ पे देखिए ट्रू और फॉल्स का है क्या कहिए, यहाँ पे दोनों ट्रू और false, false, true false false, बाकी के यहाँ पे हम लिख लेंगे ट्रू, ठीक है। अभी क्यू और आर के बीच में कौन सा ऑपरेशन है, कौन सा LogicalConnectives है, इफ देन का, क्यू और आर के बीच में। अभी देखिए यहाँ पे टी, पहला स्टेटमेंट टी ट्रू होना चाहिए, सेकंड स्टेटमेंट फॉल्स होना चाहिए, तभी आपका आउटपुट आएगा फॉल्स। टी एफ है क्या, यहाँ पे देखिए टी और एफ फॉल्स आएगा, और है क्या कहीं पे टी एफ यहाँ पे है, फॉल्स आएगा, हो गया। अभी यहाँ पे बाकी के हम लिखेंगे ट्रू। अभी देखिए कॉलम नंबर फोर और कॉलम नंबर फाइव, फोर कौन सा है, पी disjuntion क्यू, और फिफ्थ नंबर का कॉलम क्या है, पी इम्प्लाइज क्यू। दोनों के बीच में कौन सा ऑपरेशन है, conjunction का। तो conjunction ऑपरेशन जब रहता है तो वहाँ, वहाँ पे देखिए conjunction यानी कि एंड, दोनों स्टेटमेंट क्या होने चाहिए, ट्रू होने चाहिए, तभी आपका आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आएगा। अदर केसेस में आपका आउटपुट फॉल्स आएगा। चार और पाँच, कॉलम नंबर फोर और फाइव, यहाँ पे देखिए दोनों स्टेटमेंट क्या है, ट्रू है, तो आउटपुट आएगा ट्रू। यहाँ पे भी ट्रू, ये आएगा फॉल्स फॉल्स, दोनों ट्रू है तो आउटपुट आएगा ट्रू ट्रू false false. अभी देखिए सेवन और एट, ये कैलकुलेशन किया हमने, ये कैलकुलेशन सेवन्थ कॉलम में कौन सा कैलकुलेशन किया हमने, P disjunction Q conjunction P implies Q, right. अभी हमें क्या करना है, ये ऑपरेशन किया हमने सेवन्थ नंबर के कॉलम में, उसके साथ में अभी कौन सा ऑपरेशन परफॉर्म करना है हमें, एंड का, यानी conjunction का, किसके साथ, Q implies R, Q implies R यानी कि सिक्स नंबर का कॉलम। तो हमें क्या करना है अभी सेवन्थ और सिक्स नंबर के कॉलम में कौन सा लॉजिकल कनेक्टिव यूज करना है, conjunction का। सेवन्थ ये वाला, राइट, सेवन्थ और सिक्स नंबर conjunction का ऑपरेशन, यानी कि दोनों स्टेटमेंट क्या होने चाहिए, ट्रू होने चाहिए, तभी आपका आउटपुट आएगा ट्रू। अभी आप यहाँ पे देख सकते हो सेवन और सिक्स ट्रू आएगा, ये आएगा फॉल्स, ये आएगा false, false, true, false, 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 ठीक है। अभी नेक्स्ट देखिए कॉलम नंबर आठ, ये वाला कॉलम नंबर आठ इम्प्लाइज आर। अभी कहाँ है एट नंबर का, ये वाला और ये वाला, ठीक है। अभी यहाँ पे देखिए एट नंबर का कॉलम और थर्ड नंबर का कॉलम, तो टी यहाँ पे देखिए टी और एफ ऐसे होना चाहिए। यहाँ पे टी देखना है, यहाँ पे एफ देखना है। टी टी है, है क्या, टी एफ है क्या यहाँ पे, नहीं है। यहाँ पे दोनों टी है, यहाँ पे एफ एफ है, नहीं है, तो यानी कि एफ का यहाँ पे है ही नहीं बाकी के, यानी कि आपका आउटपुट क्या आएगा, ट्रू आएगा। अभी आप लास्ट कॉलम में यहाँ पे देख सकते हो सभी वैल्यूज आपके क्या आ गए, ट्रू आ गए, इसलिए हम यहाँ पे क्या लिख सकते हैं, last column contains all T's, therefore it is tautology. आ गया समझ में? तो इस तरीके से देखिए हम कैलकुलेशन कर सकते हैं और जो अपना टेबल है वो Tautology का है, ये यहाँ पे हम दिखा सकते हैं। I hope कि आपको एग्जांपल समझ में आ गया होगा। अगर फिर भी आपको कहीं पे डिफिकल्टी आ रही तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए, और अगर आपको मेरा ये वीडियो पसंद आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर कीजिए। Thank you.